हूं शहजाद पूनावाला, जयराम रमेश को मैं कोट कर रहा हूं, ये मेरे शब्द नहीं है। जयराम रमेश कह रहे हैं कि 50 भारतीय युवा रूसी सेना में लड़ रहे हैं, हर हमारे प्रधानमंत्री चुप क्यों हैं? इसका मतलब यहां पर कुछ है नहीं।
देखिए, मैं पहले प्रोफेसर अनवर का जवाब देना चाहता हूँ। हासिल क्या हुआ? मान्यवर, बटी हुई दुनिया में एक लौता ऐसा देश और एक लौता ऐसा नेता बता दीजिए जो यूनाइटेड स्टेट्स में भी बात कर सकता है और रशिया में भी बात कर सकता है, जो इसराइल से भी बात कर सकता है और मिडल ईस्ट से भी बात कर सकता है। बताइए और कोई देश अगर आपके नाम ध्यान में ना, चाइना, एक सेकंड बीच में मत बोलिए please sir, sir please, मैंने अभी शुरू किया है, मैंने अभी बस शुरू ही किया है भाई।
Professor Basha, be fair, be fair to him, be fair to him, Professor Basha, at least give him a minute.
नहीं, मैं कह रहा हूं कि Non aligned movement भूल गए क्या आप शहजाद साहब?
नहीं नहीं, this is not the way. Amish ji, problem क्या है इस डिबेट का कि हम इनके
नहीं नहीं
Non aligned movement,
सारी बातें सुनते हैं भाजपा के
नहीं, Professor Basha,
non aligned
panelist और, और
unfair, this is unfair.
movement को भूल गए।
हमारे हर फ्लो, मैं
Okay, okay, Shehzad,
मैं सिर्फ
मेरा
Shehzad on screen, Shehzad on screen, Shehzad Poonawalla, it is your time, make your point, क्योंकि सरकार से बहुत सारे सवाल पूछे गए।
सिर्फ एक सवाल कर रहा हूं, मैं तो सिर्फ नॉन अलाइंड मूवमेंट की याद दिलाना चाहता था कि भारत हमेशा तटस्थ रहा है और एक स्ट्रांग पोजीशन रहा है।
ठीक है, नॉन अलाइन मूवमेंट की आपने याद दिलाई, जवाब देंगे। ओके ओके
अमीश
अमेरिकन
ओके प्रोफेसर साहब, प्रोफेसर
जी, ऐसी डिबेट
ब्लॉक, रशियन block
साहब, I got your
का कोई मतलब
से अलग हट
point sir,
नहीं है।
करके अपनी अलग पहचान दुनिया में बनाई।
मैंने तीन साढ़े तीन मिनट अभी मेरा समय है, इस समय पे मुझे अपनी बात कहने का पूरा अधिकार मिलना चाहिए।
please please please.
बटी हुई दुनिया है जहां पर चाइना रशिया से बात कर सकता है, अमेरिका से नहीं कर सकता है, फ्रांस अमेरिका से कर सकता है, रशिया से नहीं कर सकता है। ऐसे परिस्थितियों में केवल एक भारत है जो दोनों यूनाइटेड स्टेट्स और रशिया से बात कर सकता है, इजराइल और पैलेस्टाइन से बात कर सकता है।
Welcome back viewers, आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय और नंबर वन कार्यक्रम आर पार। इस समय की बहुत बड़ी खबर है और बहुत बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी भी मैं का, की तरफ आगे बढ़ा हूं। farooq abdullah का एक बहुत बड़ा बयान है, विवादित बयान है, पाकिस्तान को लेकर एक बयान दिया है कि अब तो बहुत जल्द युद्ध होगा, लड़ाई होगी और मेरी और आपकी बर्बादी भी होगी। यानी farooq abdullah को लग रहा है कि अगर युद्ध होगा तो भारत की बर्बादी हो जाएगी। farooq abdullah का इस बयान पर मैं पहला रिएक्शन लेता हूं बीजेपी के प्रवक्ता से, Shehzad Poonawalla, your first reaction to this.
देखिए, ये विवादास्पद नहीं, ये स्वाभाविक रिएक्शन है farooq abdullah का। इन्होंने ही कहा था ना कि पाकिस्तान चूड़ियां पहनकर थोड़ी बैठा है, ये इन्होंने ही कहा था।
पर अगर युद्ध होगा तो हमारी और आपकी बर्बादी होगी।
इसका मतलब साफ है कि ये पाकिस्तान कितना बड़ा और विशाल देश है, उससे हमें डरना चाहिए, बातचीत कर लेनी चाहिए। और उन्होंने कहा था कि चीन की स-, और उन्होंने कहा था कि चीन की सहायता के साथ 370 बहाल करना चाहिए।
अभी पाकिस्तान कौन सा आबाद है?
अब इस पैनल पर भी चीन और पाकिस्तान के साथ हमदर्दी की वकालत लेफ्ट ने की है, परंतु इंडिया अलायंस के बड़े नेता आरजेडी और तीसरी नंबर की तीसरे वाले पार्टी, तीसरे वाले प्रवक्ता बताए कि इंडिया अलायंस के स्टैंड पर क्या स्टैंड है। तीसरी नंबर की पार्टी है तो स्टैंड लेना, भागना मत इधर उधर।
ओके, अनुराग उधर, अनुराग उधर, अनुराग उधर या क्या जो farooq abdullah ने बोला स्ट्रेट, बिल्कुल सीधा सवाल है।
बताइए farooq abdullah की बात पर क्या स्टैंड है।
और आपने बोला अमीश देवगन आप हमें समय कम देते हो, हम तीसरे नंबर की पार्टी है। सर जब आपकी तीन सीटें थी ना तब भी अमीश देवगन आपको स्टूडियो में बुलाता था, आपको समय देता था। जब आप, जब आपकी पांच सीटें थी ना तब भी समय देता था। तो हम सबको बराबर का समय ही देते हैं, इसलिए पॉइंट सीधा है, मेरा सवाल सीधा है, जो farooq abdullah ने बोला सही या गलत, इंडिया अलायंस क्या कहता है इसके ऊपर? इंडिया अलायंस के बड़े नेता farooq abdullah, स्ट्रैटेजिक पार्टनर है आपके।
और ये तीसरी नंबर की पार्टी है, और ये तीसरी नंबर की पार्टी।
देखिए, एक
देखिए, दरअसल में दरअसल में दरअसल में भारतीय जनता पार्टी सच्चाई का सामना नहीं करना चाहती।
अरे तीसरी नंबर की पार्टी स्टैंड लीजिए भाई।
हमने क्या बोला? हमने बोला था जब आदरणीय
एक सेकंड एक सेकंड एक
नहीं नहीं, भागने मत दीजिए इनको,
आदरणीय नेताजी सुने,
नहीं नहीं, एक सेकंड नहीं, मैं बिल्कुल
विषय से नहीं भागेंगे, विषय
आदरणीय नेताजी,
बिल्कुल भागने नहीं दूँगा, बिल्कुल
से नहीं भागेंगे।
आदरणीय,
भागने, शहजाद शहजाद शहजाद,
मैं इंटरप्ट करूंगा जब
अरे एंकर को हटाओ,
नहीं
तक ये विषय पर नहीं बोलेंगे।
कौन एंकर आप बुला लेते हो?
शहजाद शहजाद, एक सेकंड,
किस टाइप
विषय पर बोलिए।
मैं बिल्कुल बिल्कुल विषय में बोलेंगे वो, लेकिन आप बीच में इंटरवीन ना करें,
के एंकर को आप बुला लेते हो? ये बदतमीज एंकर को हटाइए, इस बदतमीज एंकर को हटाइए। ये कौन है फर्जी? इससे मैं बात नहीं करता।
देखो ऐसा है, सड़क छाप गुंडों की पार्टी से मैं मुंह नहीं लगता।
कौन है बदतमीज एंकर जो बगल में बैठा आपके अमीश जी? हटाइए इसको, हटाइए स्क्रीन से, हटाइए इसको, ये
आप तीसरे नंबर की पार्टी है तो आप बोलिए, तीसरे नंबर की पार्टी
लेकिन विषयांतर हो
बदतमीज आदमी को
farooq abdullah पर क्या
जाएगा।
हटाइए। मैं
बोलेगी?
farooq abdullah पे क्या कहते हैं आप?
जवाब दे रहा हूं, इसके बीच में नहीं बोला। ये हटाइए
farooq abdullah पे क्या बोलते हैं आप? farooq
भागने नहीं दिया
इसको, इसको हटाइए।
abdullah पे डॉक्टर भदौरिया, अनुराग
जाएगा।
देखिए, एक चीज मान के चलिए, एक चीज, एक चीज, अरे मुझे बोलने दीजिए भाई, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए प्रभु, बोलने दीजिए।
भदौरिया, farooq abdullah पर आप क्या बोलते हैं? हाँ बोलिए, farooq abdullah पे आप क्या बोलते हैं? 20 सेकंड, हाँ 20 सेकंड है।
देखिए, मैंने बोला, जब मैं बात कर रहा था तो आपसे साफ साफ कह रहा, इस देश के अंदर में मैंने कहा ना, हिंदुस्तान बहुत मजबूत हिंदुस्तान है।
farooq abdullah पे क्या बोलते हैं आप?
हिंदुस्तान को प्यार 140 करोड़ की जनता करती। सुनिए मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए ना।
अरे ये इसको बकैती कहते हैं, बकैती छोड़िए भाई साहब।
इस 140 करोड़ इस देश के हिंदुस्तान को प्यार करने वाली जनता है। किसी के कहने सुनने से हिंदुस्तान नहीं चलता है, हिंदुस्तान चलता है हिंदुस्तान की अपनी अपनी मजबूती।
अरे इतनी हिम्मत नहीं है farooq abdullah को कंडेम करने की, और आप सवाल पूछते हैं कि मोदी को यह करना चाहिए, मोदी को वो करना चाहिए।
अरे किस बात का कह...
अरे farooq abdullah को तो कंडेम करिए।
अरे भाई, मैं, मैं मेरा सवाल सत्ता से पूछना है, मेरा सवाल सत्ता से पूछना है, आखिर सत्ता क्या कर रही है बताइए, सत्ता क्या कर रही है?
अरे ये देश हार जाएगा क्या अगर पाकिस्तान से लड़ाई होगी? ये बात कैसे कोई बोल सकता है नेता? कंडेम करिए farooq abdullah को, कंडेम करने की हिम्मत नहीं रखते और बड़े बड़े दावे करते हैं यहां पर।
सत्ता से सवाल पूछूंगा ना मैं। आप कह रहे हैं इससे पूछो, उसका सवाल का जवाब दो, उसका सवाल का जवाब
तीसरे नंबर
देश चलाएंगे ये लोग।
दो। मैं सत्ता पक्ष से
की पार्टी, तीसरे नंबर की।
एक सेकंड, एक सेकंड, नहीं, ओके, मैं एक इकलौते आर्मी, रिटायर्ड आर्मी लेफ्टिनेंट जनरल मेरे साथ हैं, मैं उनका रुख करता हूं।
सवाल पूछूंगा कि सत्ता क्या कर रही है। सत्ता को लगता है अगर कोई गलत है, अगर कोई गलत काम करता है तो जिम्मेदारी सत्ता की होती है कि उसमें नहीं।
शंकर प्रसाद, शंकर प्रसाद, farooq abdullah की बात को सुन के को आपको गुस्सा तो आया होगा, शब्द क्या है आप?
देखिए, गुस्से की बात नहीं है, ये एक ऐसी बात है जिस पर कोई, कोई क्लियरेंस देने की जरूरत नहीं, कोई क्लैरिटी देने की जरूरत नहीं। 1948 में कौन पिटा, 1965 में कौन पिटा, 1971 में कौन पिटा, 1999 में का-, कारगिल में कौन पिटा? जब हमने, अ, अ, बालाकोट पर स्ट्राइक किया, 12 घंटे का अभिनंदन को डर के मारे क्यों वापस किया पाकिस्तान ने? क्या farooq abdullah समझते हैं कि भारत सेना यहाँ पर पिटने के लिए बैठी है? क्या भारत सेना ने गलवान में चाइनीज के 100 आदमी मार के नहीं दिखाए? आप बात क्या कर रहे हैं कि भारत का बर्बादी हो जाएगी? जब तक ये अमीश, जब तक ये भारत की सेना, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स इस धरती पर है, तो किसी की हिम्मत नहीं है कि भारत के ऊपर आंख भी उठा के देख सके। जो ये आतंकवाद का खेल कर रहे हैं ना, इसकी भी।
ये I think highly कंडेमेबल उनका बयान है। और मैं, मैं, मैं विवेक, एक, एक सेकंड, विवेक, विवेक से बात सब कंडेम करना चाहते हैं जी।
पर अमीश जी एक, एक वाक्य, केवल एक वाक्य, केवल एक वाक्य, केवल एक वाक्य, केवल एक वाक्य। अमीश जी, ये तो राहुल गांधी का बयान है कि अरुणाचल में सेना पिट कर आई, ये तो राहुल गांधी का बयान है सरेंडर कर दिया जमीन।
देखिए,
तो आप farooq abdullah को क्यों नंबर 1 की पार्टी, नंबर 3 की पार्टी,
Okay
अरे भैया,
सभी की ये लाइन है, इसीलिए विवेक जी भी एग्री करेंगे।
okay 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 Vivek, Vivek, farooq abdullah की बात को आप कंडेम करते हैं?
आई थिंक, I think जिस स्पिरिट से, बिल्कुल जिस, जिस स्पिरिट से प्राइम मिनिस्टर गए हैं, यहाँ पे बीजेपी का प्रवक्ता उस स्पिरिट के बिल्कुल अपोजिट बोल रहा है।
अच्छा स्पिरिट, अच्छा
प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं वॉर नहीं होना चाहिए, शांति होनी चाहिए, दोनों तरफ लॉसेस होते हैं।
अरे प्रधान, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री स्पिरिट से कहे हैं कि पाकिस्तान, पाकिस्तान, पा, पाकिस्तान भारत को बर्बाद कर देगा, क्या बात कर रहे हैं आप?
मैं
Mister Pasha, do you agree with farooq abdullah और you condemn it?
अमीश जी, अमीश जी, farooq abdullah जी ने क्या, हाँ, farooq abdullah साहब ने क्या कहा है, किस संदर्भ में कहा है, क्या उनका बयान है, मैंने सुना नहीं है, इसलिए मैं उस पर कोई, कोई प्रतिक्रिया मैं नहीं दूंगा।
लाउड एंड क्लियर बोलिएगा, इफ एंड बट नहीं। क्या संदर्भ होगा इसका?
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि युद्ध किसी भी राष्ट्र के हित में नहीं होता है।
उन्होंने लेखा, उन्होंने कहा कश्मीर को लेकर मसला है, अब तो लड़ाई होगी और लड़ाई और लड़ाई में मेरी और आपकी बर्बादी होगी।
हमें, हम शांति चाहते हैं, हम, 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 हम शांति चाहते हैं। अमीश जी सुनिए, हम शांति चाहते हैं, लेकिन अगर कोई भी देश हमारी तरफ, कोई देश अगर हमारे ऊपर आंख उठा करके देखेगा तो हम उसकी आंख फोड़ देंगे, हम उसकी आंख फोड़ देंगे।
अरे किस कीमत पे शांति चाहते हैं जी? अमन की आशा तो आंख उठा के देख रहा है जी, आंख आंख उठा के देख रहा है।
हमारी सेना के पास इतना, हमारी, मैं यही कहता हूं, हम शांति चाहते हैं, पूरे विश्व में शांति चाहते हैं।
मुझे बिपिन, मुझे, मुझे, आ, मुझे, मुझे जनरल बिपिन रावत की एक बात याद आती है, फॉर्मर सीडीएस स्वर्गीय बिपिन रावत जी की, कि हम ढाई मोर्चों पर लड़ाई लड़ रहे हैं, हम ढाई मोर्चों पर लड़ाई लड़ रहे हैं।
अमीश जी, हम, हम पूरे विश्व में शांति चाहते हैं। हम शांति, हम शांति के उपासक हैं, हम शांति के उपासक हैं, हम
आधी लड़ाई तो देश के अंदर अपनी है, ले,
अरे जिन्होंने जंगल राज बिहार
जंग नहीं चाहते,
Doctor Farooq Abdullah
में कायम किया वो शांति के
लेकिन कोई भी देश अगर हमारे
has been a nationalist.
उपासक है।
ऊपर जंग, अगर हमारे ऊपर जंग इंपोज किया
पाकिस्तान के साथ शांति चाहिए आपको,
लेकिन
जाएगा तो
आतंकियों के साथ शांति
अब वक्त है
हम।
चाहिए।
आर.